आज मैट्रिक के अगजाम ठतन हो गया है यह वच्चे कितना खूस है अब हुशा बहुत हूस है कोई टॉप करेंगा कि निपाई लेहीं बता आगा अगा अगा लेगे टॉप करेंगे ते बता मैट्रिक के बाद तुम लोग क्या सोचे हो क्या करोगे आज आखरी परिक्षा था तुम लगा फ़र्स सिटिंग का अब तो मौन पूरा हलका हो गया होगा इस वक्त हम एक परिक्षा केंदर पर मौजूद है जहां मैट्रिक का परिक्षा समाप्त हो गया है आज जयाने कि जो पहले सिटिंग के बच्चे हैं वो लोग एक्जाम दे कर आ रहा हैं ऐसे हम दोग का आज परिक्षा sound अगे क्या सोचे रहा हैं इंटर बीए करने के बाद मैट्री के बाद जो भी करो गया चलो और भी बच्चे आ रहे हैं हम इनसे जाने गए बावी एक्जाम खतम हो गया कैसा था अच्छा था अच्छा पेपर था अच्छा नमर आएगा तो आगे सोचेंगे क्या लगता है बिहार बोड कैसा नमबर देगा इस बर रिजल्ट के तो बहुत बनिया देगा पेपर कैसा गया अच्छा पेपर तुम लोग आइस तो एक्जाम खतम हो गया सब कैसा एक्जाम जैसे मर्द के था तो हम लोग के उतना समझ में नहीं आज जो और भी से गिया से परिक्षा खतम हो गया माथ अधा हो था का बौझ अलका हो गया भी हर बोड आश्यार मार्किंग देगा या जैसे जो लिखा उस प्रकार से तुम लोगो रिजल्ट मिलेगा इस प्रकार से लिखें उमीद है आगे चलके क्या करोगे तुम लोग अभी खतम तो हो गया पहला एक्जाम तुम लोग का सफल रहा है कि आगे चल रहा है कि नहीं कुसी नहीं दिख रहा है इतना लोग में को टॉप आप करेगा कि नहीं एक बात बताओ बिहार बोर्ड नंबर कैसा देगा इस पर क्या लगता है आज आखरी परिक्षा है आज आखरी परिक्षा था तुम लोगा फॉर्स सिटिंग का अब तो मान पूरा हलका हो गया होगा सब्सक्राइब बता सकते हैं जो माहत का पेपर लिख हुआ तो उसका फिर से एक्जाम होगा अभी अभी जो ऑफिशियली जो बिहार बोर्ड से आया नहीं कुछ नोटिस की रद हुआ है ऐसे में क्या तुम लग सभी चिंती तो बैद पेपर को लेख नहीं आने जाने में दीकात इतना सुबा सुबा इतना ठंडा ठंडा भी है ठाने का पैसा लगता है रहने का पैसा अरे तुम लग बड़ी खुश हो पेपर कुशा है चाप आपके लिखे हो का पालें श्लोग सभी बात किजिए पालें श्लोग उदार हाँ